फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सभी का आपके अपने YouTube channel sociology with Sangeeta में मैं संगीता स्वागत करती हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है ये आपका ugcnet का sociology का यूनिट वन का सेक्शन थ्री में इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। आज के टॉपिक में हम लोग western sociological thinker Karl Mannheim के उनकी जो थ्योरी है sociology of knowledge उसे देखेंगे। तो चलिए क्लास को लेट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। और अगर आपको आज की क्लास हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ आप अपने दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें तथा मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और प्लीज़ इसे लाइक भी करें। तो karl mannheim जी की थ्योरी को जानने से पहले उनकी हम लोग Biography थोड़ी देख लेते हैं। karl mannheim जी का जन्म 27 मार्च 1893 को बुडापेस्ट हंगरी में हुआ था, लेकिन वो बेसिकली ऑस्ट्रिया से बिलोंग करते थे तथा इनकी मृत्यु 9 जनवरी 1947 लंदन में हुई थी। karl mannheim जर्मन समाजशास्त्री थे। वे शास्त्रीय समाजशास्त्र के तो संस्थापक पिता थे ही, साथ ही साथ उन्होंने ज्ञान के समाजशास्त्र के विचारक के रूप में भी कार्य किया था। हम कह सकते हैं कि ज्ञान का समाजशास्त्र जो था ये इनकी ही देन थी और उन्होंने IDEOLOGY के संदर्भ में बताया था। उनकी जो थ्योरी थी IDEOLOGY एंड UTOPIA, इसमें उन्होंने sociology of knowledge यानी ज्ञान के समाजशास्त्र को बताया था। तो चलिए इनके कुछ इम्पॉर्टेंट बुक को देख लेते हैं। तो इनकी जो फर्स्ट बुक है वो है IDEOLOGY एंड UTOPIA. इसमें उन्होंने अपनी बेसिकली अपनी उनकी जो थ्योरी थी वो इसी बुक से रिलेटेड थी। सेकंड इनकी बुक थी sociology एज पॉलिटिकल एडुकेशन, ये इस बुक का प्रकाशन 1930 में हुआ था। थर्ड इनकी बुक है स्ट्रक्चर ऑफ थिंकिंग 1980 में। फोर्थ है essay on the sociology of knowledge. Fifth book है diagnosis of our time. Sixth book है essay on the sociology culture. ये जितनी बुक है इनसे लेकर रिलेटेड क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते रहे हैं। और भी इनके बहुत सारे बुक है जैसे इंट्रो सोशल एडुकेशन, इसमें उन्होंने स्टीवर्ट के साथ काम किया था। उसके बाद आपका था सिस्टमेटिक sociology, कंजर्वेशनल, फिर आपका कार्ल मार्क्स का Asian sociology on social psychology, ये सारे इनके बुक्स इन्होंने रचना की थी।
तो KARL mannheim जी की जो थ्योरी थी, जो उनकी वो sociology of knowledge के बारे में बताया था, यानी ज्ञान के समाजशास्त्र के बारे में बताया था, क्योंकि KARL mannheim जिनको ज्ञान के समाजशास्त्र के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्धि मिली थी और इन्होंने अपनी विचारधारा को एक्सप्लेन किया था किसमें, तो अपनी पुस्तक IDEOLOGY and UTOPIA में। और ये जो बुक थी ये इनकी बहुत ही ज़्यादा फेमस थी। इस बुक के अंतर्गत KARL mannheim ने IDEOLOGY के दो प्रकार को यानी टू टाइप्स इसका का इसका वर्णन किया था। पहला था पर्टिकुलर IDEOLOGY, जिसे हिंदी में बोला जाता है विशिष्ट वैचारिकी, और सेकंड था इनका टोटल IDEOLOGY, जिसे हिंदी में बोला जाता है संपूर्ण वैचारिकी। तो हम लोग एक एक करके देख लेते हैं कि क्या है IDEOLOGY, क्या है और UTOPIA क्या है। तो IDEOLOGY जैसा कि आप लोग समझ गए, इसे बोला जाता है वैचारिकी, और UTOPIA को बोला जाता है कल्पना आदर्श या कल्पना लोक। तो पर्टिकुलर IDEOLOGY यानी विशिष्ट वैचारिकी जो है वो किसी पर्सन का, कोई विशिष्ट पर्सन की उसकी जो सोच है, उसकी जो विचारधारा है, उसको कहा जाता है। जैसे आप ले देख सकते हैं कि महात्मा गांधी जी, तो उनकी एक अपनी एक अलग विचारधारा थी। जैसे वो सत्य और अहिंसा पर चलते थे, उनकी अप, उनके अंदर अपनी एक क्वालिटी थी। तो उनकी जो विचारधारा को जब संपूर्ण समाज मानने लगे, संपूर्ण समाज के लोग उसे मान्यता दे दें, तो उसे कहा जाता है टोटल IDEOLOGY. और किसी पर्सन विशिष्ट की बात को बोला जाता है विशिष्ट विचार की या पर्टिकुलर IDEOLOGY. तो टोटल विचार की में क्या होता है कि हम लोग किसी एक व्यक्ति विशेष की बातों को, उसके आइडिया को, उसकी IDEOLOGY को पूरा हम लोग सामुदायिक रूप से फॉलो भी करते हैं और समाज क्या करता है, इसको मान्यता भी देता है। अब है कि IDEOLOGY क्या है, UTOPIA क्या है। तो इन्होंने जो ज्ञान है उसको मिथ्या ज्ञान को बताया है और मिथ्या ज्ञान के आधार पे उन्होंने इसे फिर टू टाइप्स में वर्णन किया है। एक वैचारिकी जिसे IDEOLOGY बोला जा रहा है, एक कल्पना लोक जिसे UTOPIA बोला जाता है। विचारधारा क्या है कि इसमें वर्तमान व्यवस्था को सही मानते हुए उसे बनाए रखने और उसको बनाए रखने के लिए हम लोग जो प्रेरित होते हैं वो प्रक्रिया होगी विचारधारा। और कल्पना लोक में क्या होता है कि जो वर्तमान व्यवस्था है उसको गलत मानते हैं। और जैसे कि आप इसका एग्जाम्पल के तौर पर ले सकते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज़, तो जो विचारधारा है, जो IDEOLOGY है, मान लीजिए कि जैसे हमारे अभी प्रधानमंत्री मोदी जी हैं तो उनकी एक अपनी एक अलग विचारधारा है।
वो पार्टी में अभी शीर्ष में है, वो इसको लीड कर रहे हैं, तो इनके पास क्या है, पावर है। इनकी आइडिया को समाज मान रहा है, संपूर्ण समाज इसे मान रहा है, उनको वो अपनी बातों को रख रहे हैं और वो चाहते हैं कि जो उनकी व्यवस्था है, उनकी जो पार्टी की व्यवस्था है वो सही प्रकार से बनी रहे। इसके लिए वे अपने आइडियाज़ दे रहे हैं, अपने कार्यों को संपन्न कर रहे हैं। लेकिन इनकी जो अपोजिशन पार्टी है वो क्या करेंगी कि उनकी वर्तमान जो व्यवस्था है, ठीक है, वो उनको क्या किया जाएगा, गलत साबित किया जाएगा और उसको बदलने के लिए प्रेरित किया जाएगा। तो इस व्यवस्था के अंतर्गत जो वर्तमान में चल रहा है उसको गलत साबित किया जाता है, उसे जाके उसमें परिवर्तन हो, तो उसे कहा जाता है UTOPIA. ये कल्पना लोक है कि हाँ, उसमें व्यक्ति सोचता है कि ये कार्य गलत हो रहा है, वो अपने कल्पना में सोचकर जो वर्तमान व्यवस्था है, जो वर्तमान जो विचारधारा है उसको चेंज करने का कोशिश करता है। इसी से प्रेरित होकर कार्ल मार्क्स जी भी बोले थे कि एक ऐसा समय आएगा जबकि जो समाज है वह साम्यवाद बन जाएगा। उन्होंने क्लासलेस सोसाइटी की बात की थी, जैसे वर्ग विहीन व्यवस्था की बात की थी कि एक ऐसा समाज समय आएगा जब समाज क्या होगा, वर्ग विहीन रहेगा, यानी कि समाज में ऊंच नीच की भावना नहीं रहेगी। हम ऊंच नीच की भावना के आधार पर भी IDEOLOGY एंड UTOPIA को समझ सकते हैं कि जो ऊंच नीच की भावना है वो समाज में जब नहीं रहेगी तो ये कौन सोच रहा है, ये कल्पना कर रहा किया जा रहा है, कल्पना में सोच रहा है, लेकिन विचारधारा जो चल रही है वो विचारधारा तो है। ऊंच नीच की भावना तो हमें समाज में देखने को मिलती है, लेकिन जब हम कल्पना करते हैं कि हमारे पास कैसा होगा तो क्लासलेस सोसाइटी होगी, तो वो फिर हो जाएगा UTOPIA के अंतर्गत। और जो SOCIOLOGY ऑफ KNOWLEDGE है, यानी कि ज्ञान का समाजशास्त्र, जो उनकी एक थ्योरी थी, इसमें वे ये बताना चाहते थे कि ये जो नॉलेज है, ये जो ज्ञान है, ये आखिर आया कहाँ से, इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है। हम कोई भी चीज़ को जो गेन कर रहे हैं, हम कोई भी चीज़ को सोच रहे हैं, हमारे माइंड में उसको सेटअप कर रहे हैं, तो वो कहाँ से कर रहे हैं। तो इसी ज्ञान को उन्होंने SOCIOLOGY ऑफ KNOWLEDGE में बताया और इसी के अंतर्गत फिर उन्होंने प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष नियंत्रण भी बताया कि प्रत्यक्ष नियंत्रण वो हो गया है जिसमें कि हम लोग सामने से किसी के ऊपर नियंत्रण करते, किसी के ऊपर कंट्रोल करते हैं, जैसे कानून व्यवस्था हो गया। और अप्रत्यक्ष नियंत्रण हो गया कि जैसे हमारा धार्मिक सोच हो गया कि हम गलत काम करेंगे तो भगवान हमें सजा देंगे, हम ऐसा गलत काम नहीं कर सकते हैं, तो वो हो जाएगा अप्रत्यक्ष नियंत्रण के अंतर्गत।
तो आई होप आप लोगों को आज की जो थ्योरी है KARL mannheim जी की sociology of knowledge, जिसमें उन्होंने अपनी पुस्तक IDEOLOGY and UTOPIA में इसके बारे में बताया था। IDEOLOGY को क्या बोला जाता है, विचारधारा, तथा UTOPIA को बोला जाता है कल्पना लोक। फिर उन्होंने IDEOLOGY को दो भागों में वर्णन किया है, विशिष्ट वैचारिकी यानी पर्टिकुलर IDEOLOGY तथा आपका संपूर्ण वैचारिकी यानी कि टोटल IDEOLOGY. विशिष्ट वैचारिकी में किसी विशिष्ट व्यक्ति का उसकी जो मान्यता है, उसकी जो सोच है, उसकी जो क्वालिटी है, उसको मान्यता मिलती है और उसकी सोच को जब पूरा समाज क्या करता है, मान्यता ग्रहण कर लेता है एक नैतिक परंपरा में रहकर, एक नैतिक नीतियों के अंतर्गत, तो वो कहलाएगा आपका टोटल IDEOLOGY. तो आई होप आपको आप आज की जो क्लास है वो अच्छी प्रकार से समझ में आ गई होगी। मेरे चैनल के साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।